बॉलीवुड की सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री Shilpa Shetty लंबे समय के बाद फिल्मी पर्दे पर अपनी film सुखी के माध्यम से वापसी कर रही हैं। Sukhi film आज के दिन 22 सितंबर को रिलीज हो चुकी है। इस film में Shilpa Shetty हाउसवाइफ की भूमिका में हैं। Shilpa Shetty नब्बे के दशक की जानी मानी अभिनेत्री रह चुकी हैं। उन्होंने हर किरदार को बखूबी तरीके से निभाया है, जबकि इस film में Shilpa Shetty अब तक के सबसे अलग अवतार में हैं, जिसने दर्शकों के मन को मोह लिया है। आइए हम film की कहानी को जानते हैं। film की कहानी Shilpa Shetty नाम सुखप्रीत कालरा उर्फ सुखी पर आधारित है। सुखी एक अड़तीस साल की पंजाबी गृहिणी महिला हैं, जिनका संबंध एक मिडिल क्लास फैमिली से है। सुखी अपनी रोजाना की ज़िंदगी जैसे घर के कामकाज करना, बेटी की देखभाल करना और पति की ज़रूरतों का ध्यान देना और बूढ़े बुजुर्गों की सेवा करना जैसे कामों से एकदम थक चुकी हैं। वह थोड़ा अपने जीवन में ब्रेक लेना चाहती हैं। अचानक उन्हें एक दिन पता चलता है कि उनके स्कूल के दोस्तों का दिल्ली में रीयूनियन होने वाला है। उन्हें रीयूनियन के रूप में सुनहरा मौका दिखाई देता है अपने स्ट्रेस और थकान को दूर करने का, परंतु उनके परिवार वाले इन सब के खिलाफ थे। इसके बावजूद भी सुखी अपने परिवार की परवाह न करते हुए अकेले दिल्ली आ जाती हैं। दिल्ली ही वो जगह थी जहां सुखी का बचपन बीता था और वहीं उनकी स्कूली और कॉलेज की पढ़ाई भी हुई थी। दिल्ली से उनका गहरा लगाव था। स्कूल के दिनों में सुखी का बड़ा ही नाम था, परंतु अब वह कहाँ गृहस्थ जीवन में उलझ गई थी। रीयूनियन का दौर लगभग एक हफ्ते तक चलता रहा, जहां सुखी अपने पुराने दोस्तों के साथ खूब मौज मस्ती करती रही। उसे लगता था कि मानो वह अभी अभी किसी कैद से आज़ाद हुई हो और अपने पुराने दिनों को फिर से एंजॉय कर रही है। इस प्रकार सुखी एक पत्नी और मां की मान मर्यादा को नज़रअंदाज करते हुए खुले आसमान का अनुभव करती है और अंत में सामाजिक लोकलाज त्याग करके बेपरवाह होकर बताती है कि किस तरह अपने गृहस्थ जीवन में व्यस्त रहने वाली महिलाओं के लिए जीवन में ब्रेक लेना अत्यंत आवश्यक है। कभी कभी पुरुष वर्ग को अभिमान हो जाता है कि घर तो उनकी ही बदौलत चलता है, महिलाओं को तो कुछ नहीं करना होता, परंतु जब कभी भी महिलाएं कुछ समय के लिए घर से दूर चली जाती हैं तब पुरुषों को एहसास होता है पति पत्नी का जीवन दो पहिए के समान है। अगर किसी कारणवश एक भी पहिया कमज़ोर पड़ जाता है तो पूरे परिवार की स्थिति उथल पुथल हो जाती है। एक पत्नी कैसे अपनी खुशियों का गला घोंटकर अपने पति और बच्चों का देखभाल करती है। Sukhi film एक महिला की कहानी है जिसका निर्देशन भी एक महिला सोनल जोशी ने किया है। बतौर निर्देशक के रूप में यह उनकी पहली film है। हालांकि सोनल जोशी ने बॉलीवुड की धूम थ्री और तमाशा film में सहायक निर्देशक के रूप में काम किया है। जो लोग पारिवारिक और महिला प्रधान फिल्मों के शौकीन हैं उन्हें Sukhi film बेहद ही पसंद आएगी। कहानी की शुरुआत महिला मुद्दों की बातों से हौले हौले होती है। film के पारिवारिक दृश्य जैसे अपने ससुर की देखभाल करना, माँ बेटी का प्यार film में चार चांद लगाते हैं। कहानी इंटरवल तक आपको बांधे रखेगी, परंतु उसके बाद कहानी कमज़ोर पड़ने लगती है। परंतु सुखी की बिंदास ज़िंदगी उनके गृहस्थ जीवन के आगे फीकी नज़र आती है, लेकिन सुखी ने अपने हाउसवाइफ के सभी पहलुओं को बखूबी ढंग से निभाया है। धन्यवाद।